iftar के बाद अगर आप चाहते हैं कुछ ठंडा एंड क्रीमी खाना तो ये Arabian Pudding एक बार ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा। इसका टेस्ट बहुत अमेजिंग होता है। कि इसको बनाने के लिए यहाँ पे ऐड कर देंगे मिल्क, शुगर और दूध में यहाँ पे ऐड करेंगे कस्टर्ड पाउडर एंड इसको भी मिक्स कर लेंगे। जब मिल्क में यहाँ पे एक अच्छा बॉयल आ जाए तो आपको लिक्विड यहाँ पे ऐड कर देना है एंड कंटिन्यूसली आपको इसको मिक्स करते रहना है। बस इतनी ही हमने यहाँ पे कंसिस्टेंसी इसकी रख लेनी है। ये हमारा रेडी हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे लेंगे अमूल की फ्रेश क्रीम, साथ साथ कंडेंस्ड मिल्क एंड इसको भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ब्रेड कॉर्नर्स को देखिए मैंने यहाँ पे हटा दिया है। ब्रेड के जो बचे हैं आप उसके ब्रेड क्रम्स बना लीजिएगा, काफ़ी यूज़फुल रहते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने लेयर लगा दी है यहाँ पे ब्रेड की, ऊपर से कस्टर्ड की यहाँ पे लेयर लगाएंगे अच्छे तरीके से, फिर दोबारा यहाँ पे एक लेयर लगा लेंगे ब्रेड की, फिर कस्टर्ड की लेयर लगा लेंगे। उसके बाद थर्ड लेयर भी इसी तरीके से हमने यहाँ पे लगा लेनी है। ऊपर से लास्ट में यहाँ पे हम लेयर लगा देंगे जो हमने क्रीम बना के रखी है, बस वही अच्छे तरीके से आपको इसको भी स्प्रेड कर देना है। एंड अपने मनपसंद यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स कट करके ऐड कर सकते हैं एंड आप इसको रेफ्रिजरेट कर लीजिए सात से आठ घंटे के लिए। काफ़ी ज़्यादा ठंडी एंड चिल्ड हो जाती है ये। आप इस रेसिपी को ईद पे बनाएं, साथ साथ रमज़ान में बनाएं, जब आपका दिल करे आप ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा ये recipe. And simple and basic recipes के लिए मुझे फॉलो कर लें।